नमस्कार बच्चों, मैं प्रिया आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में वसंत भाग एक पाठ सोलह वन के मार्ग में सवैया तुलसीदास जी द्वारा रचित अध्याय को समझेंगे। इस सवैया में तुलसीदास जी ने बताया है कि वन के मार्ग में जब श्री राम, लक्ष्मण और सीता जी वनवास के लिए निकले थे तब उनके मार्ग में क्या-क्या समस्याएं आई थी, इसी की चर्चा हम इस सवैया में करेंगे। आइए अब प्रथम सवैया समझते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, पुरते निकसी रघुबीर बधु धरी धीर दय मग में डकद्वय, झलकी भरी भाल कनी चलकी पुट सुखी गए मधुराकर वे। फिरी पूछती हैं चलनो अब के तिख पनरकोटी करे हैं किथवे, तीकी लखी आतुरता पीकी अखियां अति चारु चली चल चुए। आइए अब इसके अर्थ को जरा समझते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं कि अयोध्या को छोड़कर जब श्री राम, लक्ष्मण और सीता जी वनवास के लिए निकले थे, नगर से थोड़ी दूर निकलते ही सीता जी थक गई। उनके माथे पर पसीना छलक आया और प्यास से व्याकुल उनके होंठ सूखने लगे और लक्ष्मण जी सीता के लिए पानी लेने जाते हैं। अब वो श्री राम जी से पूछते हैं कि हमें अब पनरकोटी घास फूस की झोपड़ी कहाँ बनानी है। उनकी इन सभी परेशानी को देखकर राम जी भी व्याकुल हो जाते हैं और उनकी आंखों से आंसू छलकने लगते हैं। आइए अब अंतिम सवैया को समझते हैं। जल को गए लखनऊ है लारिका परिखों पिया, छाम घड़ी हुए टाढ़े, पोंछी पसेव बयारी करो, अरु पाए पखिरहो भुभुरी टाढ़े। तुलसी रघुबीर प्रियाश्रम जानी के बैठी बिलब लौ कंठक काढ़े, जानकी नाह को नेह लखियो पुल को तनु बारिश बिलोचन बाढ़े। इस भावार्थ में तुलसीदास जी कहते हैं कि श्री लक्ष्मण जी पानी लेने जाते हैं तो सीता जी श्री राम से कहती हैं कि स्वामी आप थक गए होंगे, अतः पेड़ की छाया में थोड़ा विश्राम कर लीजिए। श्री राम जी उनकी इस व्याकुलता को देखकर कुछ देर पेड़ के नीचे विश्राम करते हैं। यह देखकर सीता जी मन ही मन अपने पति के स्नेह को देखकर पुलकित होने लगती हैं। इस काव्य रचना के रचनाकार गोस्वामी श्री तुलसीदास जी हैं, जो कि हिंदी साहित्य के महान कवि थे। उन्होंने महान ग्रंथ श्री रामचरितमानस लिखा था, जिसे आज भी पूरे भारत में बड़े भक्ति भाव से पढ़ा जाता है। इसमें श्री राम जी के पूरे जीवन का कवितामय वर्णन है। इन्हें प्राचीन काल में रामायण लिखने वाले श्री वाल्मीकि का अवतार भी माना जाता है। कहा जाता है कि रामचरितमानस का कथानक रामायण से ही पैदा हुआ है, ऐसा माना जाता है। आइए अब कविता में आए कठिन शब्दों के अर्थ जरा समझते हैं। पुरते यानी कि नगर से, रघुबीर राम की पत्नी सीता, धीर रखकर, धीर धीरज, मग रास्ता, डग कदम, मधुराथर होंठ, बुझती पूछती, पुनर्कोटी पत्ते की कुटिया। अगले वीडियो में हम सांस सांस में बांस इस पाठ को पढ़ेंगे। आपसे फिर मुलाकात होगी।